क्यासे हो आप सब 25 रिव्यू का आप सबको इंतजार था वो रिव्यू आज हो रहा है और आसमो से ही यह वीडियो शूट हो रही है तो जड़ा मैं खुद नहीं पता कि एमरे क्वाल्टी कैसी होगी इसकी लेकिन मैं खुद जब एडिट करूंगा तब देखूंगा और आप लोग भी कमेंट करके बताना कि कैसी क्वाल्टी है कैसे लग रहा है है वandy यह भी वाइड एंगल है यह वाइड एंगल में शूट हो रहा है अब यह जो शूट हो रहा है इस वक्त किये वन-080 एंड और इसमें क्या क्वाल्टि मैंं पता लेकिन यह अडिडिट के Time पर मैं देखोँगा quality कैसी और होफुली बहुत दील मिले थी तो मुझे बहुत सब्सकार्स ऑर मुपे प्ज़िआ य चड़ा हुआ लेगी फोउस्मो निकल निकल निगा रहा है तो ये ये का एक Shop है GP Pro करके कारा से मेरे को बहुत अच्छी डील मिली बहुत ही अच्छा बहुत ही अच्छी कंपनी है GP Pro मैं डिस्क्रिप्शन में लिक डाल दूंगा और एक व्लाक और डाल रखा दे मैंने दो-तिन दीन पहले GP Pro के उपर क्योंकि जब मैं लेने जा रहा था तक मैंने लेकिन आप लोगों को कैसी लग रही है यह आप कॉमेंट करके जरूर बताना और यह इस वक शूट हो रहा है 4K तो बैसिकली मुझे यह आइडिया नहीं है यह 4K शूट हो कैसे रहा है क्योंकि मैंने जब कंपनी से यह Osmo ले रहा था तो मैमरी काड इसका 4K वाला जो था वह नॉर्मल बेसिक सा 32GB का मैंने कार्ड ले लिया उन्होंने कहा था कि 4K शूट हो नहीं पाएगा लेकिन 4K तो यह शूट कर रहा है बक्की देखते हैं अगर मतलब पता नहीं मेरे को कि 4K शूट कर रहा है तो कैसे कर रहा है लेकिन ठीक है मतलब अगर सॉफ्टर में जाकर क्या क्वाल्टी दे रहा है उससाब से दे रहा है नहीं दे रहा है तो आपको कैसी लग रही है क्वाल्टी एक डीवैप करके है इसके अंदर वह लेकिन है किसलिए मैं बूल गया पता नहीं मेरा मेरा रिव्यू आपको अच्छा लगेगा नहीं लगेगा क्योंकि मैं तो मैं उनिके पास जाऊंगा और इस एकशन कैमरे की वो बहुत अच्छे से फोटो सूट करेंगे, बहुत अच्छे से वीडियो बनाईंगे और बहुत अच्छा रिवीव भी वो ही दे सकते हैं मैं शायद नहीं दे सकता इतना अच्छा रिव्यू में दे रहा हूं आपको लेकिन जो प्रॉपर एक रिव्यू होता है वह वही बनाएंगे तो मैं उनके पास जाओंगा तो अभी मैं यहां पर आया हूं सीधा घर से यहां एंट्री मारी है पाजी के घर के आसपास पार्क है तो वहां DJI Osmo का मैं शूट कर रहा हूं रिव्यू शूट करने पारा था दंग से तो पाजी को मैंने बुलाया और पाजी अच्छे से में बता भी पहेंगे कि इसमें क्या-क्या फीचर्स है उनका रिव्यू आप लोग देख लेना मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा लेकिन अभी फिलाल पाजी शू तो यह देखो यह पाजी का सेटप है इस कमरे में यह स्टूडियो के अंदर इतना ताम जाम करना पड़ता है एक सेटप रेड़ी करने के लिए और हमें लोगों को लगता है बस कि किता बड़िया लाइटिंग है किती बड़िया कैमरा काल्टी है लेकिन उस चीज के पीछ जो दो गंटे कराब होते हैं वो यह चीजे हैं जब दो गंटे कराब होते हैं इन चीजवा सेटिंग में लाने के लिए लाइसाब इतने जहमेले होते हैं एक वीडियो शूट करने के बाद एडिट करने तक और उससे पहले का जो यह जहमेला होता है लाइटिंग का यह सब तो फ्रेंड्स अपना शूट हो चुका है गंप्लीड और गोप्रो गा रिव्यू बहुत ही जल्दी आएगा मेभी कल अगर आ सकता है तो शायद आ जाए अगर कोशिश रही रहेगी कल आ जाए वरना परसो पका आएगा याएगा तो पाजी बताओ कब तक आ सकता है तो बस आप लोग रिव्यू देखना मैं अपने चैनल पर दिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा तो वो देखना क्योंकि बागी जो थोड़ा बद मैंने शूट के है वो भी डाल दूगा और चलो पाजी चलते हैं लेट सादा हो गया ठीक है भाई ठीक है फिर आत के नो बजने वाले हैं अब घर को निकलते हैं फिर थोड़ी देर में ठीक है तो आप लोग का सिर्फ यही काम है कि प्लीज अपने हम दोनों को प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर जरू किजिए हम दोनों का चैनल इनका चैनल का नाम है विक रहें तो सपोर्ट करो लाइक सब्सक्राइब शेयर करते रहो बस तो इसे साथ चलते हैं बाई बाई टाटा तो ओके बाजी ओके